Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स अभी सुबह का बज रहा है साढ़े पाँच। आज हम चार बजे उठे थे, टहलने गए, फिर टहल के आए हैं। बर्तन था धुल लिए, झाड़ू भी हो गया मेरा, और गए मंदिर पे जल भी देकर आ गए, और घर का भी हो गया काम। अभी पानी नहीं आया, अभी आएगा पौने छः छः में। और किट्टू का भी तबीयत अब ठीक है, उसका बुखार नहीं है, अब तबीयत ठीक है। तो अभी वो सोया है, आज उसका है बर्थडे। तो चलिए उसको अभी हम बर्थडे विश नहीं किए हैं तो उसको कैमरा दिखाएँगे नहीं, चोरी से बर्थडे विश करेंगे। देखिए कैसा रिएक्शन रहता है। अभी सोया है, कुछ रिएक्शन नहीं आएगा उसका, एकदम ठंडे ठंडे बोलेगा thank you, <laughs> बस वही। तो चलिए देखते हैं क्या करता है, आइए। ये देखिए कैसे सोया है। ओए ओए, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। आ खुश रहो, पैर छू लिया, सौ साल तक जियो। फिर से सो गया। तो देखे कैसा <laughs> रिएक्शन था, लेकिन हमको उम्मीद था बस बोलेगा thank you so जाएगा, लेकिन उठा, पैर छुआ, फिर उसके बाद सो गया। अब हम भी क्या करें, अब इतना सुबह सुबह तो खाना बनाएँगे नहीं क्योंकि सब सो ही रहे हैं, तो हम भी वहीं करेंगे। सही पकड़े हैं, हम भी चल रहे हैं, अब सोएँगे ही। क्या करेंगे, अब चल रहे हैं सोएँगे, फिर उसके बाद उठेंगे तो देखेंगे आज खाने में क्या बनता है। तो फ्रेंड्स अभी हम जा रहे हैं सूजी भिगाने, क्योंकि आज नाश्ते में इडली बनाएँगे। तो ये माठा है, उसमें भिगाएँगे सूजी। ये वाला इडली बड़ी आसान रहता है, बहुत आसान रहता है बनाने में। ये सूजी वाला इडली बनाने में बहुत आसान है, जब खाने का मन किया तो घोल के बना लो। तो अभी नहीं बनाएँगे, अभी तो टाइम नहीं है, इसको घोल के रख देंगे, फूलेगा तब फिर बनाएँगे।
सो फ्रेंड्स, इडली से खाने के लिए हम बनाए हैं आज चना दाल का चटनी। बहुत बार आप लोगों के साथ हम ये चना दाल चटनी शेयर कर चुके हैं तो आज इसीलिए पूरा प्रोसेस नहीं दिखाए हैं आप लोगों को। तो अभी उसमें तड़का लगाएँगे चना दाल चटनी में तो उसके लिए सरसों तेल हम डाल लिए हैं। और आज किट्टू का बर्थडे है, इसलिए सुबह सुबह उससे हम पूछे थे क्या खाओगे तो वो कुछ नहीं बोला बोला कुछ भी। तो उसको हम जानते हैं कि उसको मतलब इडली बहुत पसंद है सूजी का। तो माठा था कल का, हम अपना उसी में आज भिगा दिए थे सूजी। अब और वहीं आज बनाएँगे नाश्ते में इडली। तो उसका चटनी हम बनाए हैं चना दाल और प्याज, लहसुन, मिर्चा का, मूंगफली या नारियल, ये सब नहीं डाले हैं। तो उसमें तड़का लगाने के लिए सरसों तेल में राई और हींग, चना दाल है तो हींग का तड़का तो रहेगा। तो राई हो गया, हींग हो गया, कड़ी पत्ता, लाल मिर्च आ, ये हो गया। अब ये मेरा तड़का हो चुका है, इसमें डाल दिए हैं गोल। अब इसके बाद बनाएँगे इडली। आ, उठ के किट्टू नहा धोआ लिया और आज शनिवार है तो गया है हनुमान मंदिर, तुर्रा वाले हनुमान मंदिर पे। तो वो बोला था कि मम्मी, वो अभी कॉल करके बोला कि हम अपने दोस्त को लेकर आ रहे हैं, इडली बनाइए नाश्ते में खाने के लिए। तो हम बोले ठीक है। तो फटाफट से वहीं चटनी तैयार हो गया है मेरा और अब इडली बनाएँगे। तो मेरा सूजी एकदम फूल के मस्त हो गया है, लेकिन इसमें थोड़ा और पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसको भिगाए हुए हमको हो गया दो तीन घंटा तो ये एकदम अच्छे से फूल गया है, लेकिन इसमें इनो डालेंगे थोड़ा सा हम। तो अभी देखिए ये एक पैकेट है, एक पैकेट इनो डाल देंगे तो एकदम सूजी अच्छे से फूल जाता है। अब वैसे भी ये स्पंजी होगा, अगर नहीं डालेंगे फिर भी, क्योंकि इसको भिगाए दो तीन घंटा हो गया, माठा भी खट्टा था तो हो जाएगा, लेकिन इनो डाल देंगे। <laughs> आज रिस्क नहीं ले सकते, अगर नहीं स्पंजी हुआ तो तब तो दिक्कत हो जाएगा ना। उसके फ्रेंड आ रहे हैं, बोलेंगे आंटी को तो इडली भी बनाने नहीं आता, तो बताइए क्या करेंगे। तो इसलिए रिस्क नहीं लेना है भैया, हमको इसमें इनो डाल देने हैं, डाल देना है <laughs> डाल दिए हैं। अभी सांचे में ऑयल लगा करके इसको अच्छे से रखेंगे। तो फ्रेंड्स आज ना सुबह सुबह मेरे से इतना बड़ा गड़बड़ हो गया ना, क्या कहें। कल हम इतना मेहनत करके पूरा वीडियो बनाए थे, गए थे मॉल में किट्टू के साथ, वहाँ का बनाए थे, फिर घर पे दाल ढोकली बनाए थे। कल किट्टू के लिए उसका दाल ढोकली खाने का मन था तो उसके लिए बना रहे थे, तो उसका वीडियो बनाए। फिर हम लोग रामलीला मैदान में गए थे टहलने, वहाँ का बनाए। भाभी तो रहती ही हैं, भाभी भी थी कल, तो बुआ जी भी मिली थी।
सॉरी, जो हम लोग के साथ जुम्बा क्लास में बुआ जी थी, जो जिनके साथ हम लोग पिकनिक गए थे, बहुत हम लोग मस्ती करते थे, वो भी कल रामलीला मैदान में आई थी तो उनका भी वीडियो बनाए थे, सारा वीडियो मेरा डिलीट हो गया एकदम। हम स्पेस खाली कर रहे थे सुबह में, मेरे मोबाइल में स्पेस नहीं था तो खाली कर रहे थे, वो पता नहीं कैसे गलती से मेरे से सारा वीडियो डिलीट हो गया। अब इतना टेंशन हो गया था ना कि बताओ एक दिन का मेरा सारा वीडियो इतना मेहनत कर कर के हम आ, बनाए और सारा डिलीट हो गया। वो अब पता नहीं और किसी मोबाइल में रहता है कि किसी के मोबाइल में से डिलीट हो जाता है तो पता नहीं कोई ऐप रहता वहाँ जाइए तो मिल जाता वीडियो, लेकिन मेरे मोबाइल में ऐसा कुछ भी नहीं है तो नहीं हुआ, मेरा सारा वीडियो डिलीट हो गया। तो फ्रेंड देखिए ये इडली तैयार, किट्टू का फ्रेंड आ चुका है खाने के लिए। तो अभी एक ही आया है, अभी एक नहीं आया है, तो इन दोनों को हम दे देंगे, खाएंगे, उसके बाद फिर वो आएगा तो देंगे। सो फ्रेंड्स खा नाश्ता तो हो गया सबका, वो लोग भी खा लिए और चले गए सब मार्केट, और उसके पापा भी गए हैं मार्केट, और हम भी नाश्ता कर लिए हैं इडली का। तो किट्टू को हम बोले कि इडली तो हो गया, अभी दोपहर में क्या खाना है। उसको ऑफ़र तो हम बहुत दिए थे, कचौड़ी छोला या तो आलू का पूड़ी सब्जी, आलू सब्जी, जो भी तुमको खाना है बोलो। तो वो पता नहीं, वो बोल रहा था नहीं हमको ये सब कुछ नहीं खाना है, उसको एकदम सिंपल दाल चावल भुजिया चाहिए था, क्योंकि वो <laughs> तीन दिन से चावल नहीं खाया है, उसका बिल्कुल पेट नहीं भर रहा है बिना चावल का। चावल आ, मतलब चाहिए ही चाहिए, रोटी ना मिले चलेगा, लेकिन चावल तो मिलना चाहिए। तो तीन दिन से उसको हम रोक के रखे हैं, चावल नहीं दे रहे हैं, क्योंकि फीवर भी था और सर्दी जुकाम खांसी भी था। अभी तो ठीक है, नॉर्मल है खांसी और जुकाम भी नॉर्मल है, तो अब फीवर भी अभी छोड़ दिया है। तो इसलिए आज उसको हम बोले थे कि आज चलो अच्छा तुमको चावल देंगे, तो वही वो बोला कि कुछ नहीं उसको मतलब कोई पूड़ी सब्जी कुछ नहीं चाहिए, उसको बस सिंपल दाल चावल भुजिया चाहिए। तो हम दाल हीटर पे चढ़ा दिए हैं, मेरा पक रहा है, और ये भिंडी का भुजिया बनाएंगे, उसके बाद चावल, बस यही सिंपल सा दोपहर का खाना रहेगा मेरा। तो अभी भिंडी का भुजिया मेरा हो चुका है, मतलब <laughs> अभी छौंक दिए हैं, और ये मेरा दाल पक चुका है हीटर पे। अब इसी पे हम चढ़ा दिए चावल। चावल को आज हम पसा के बनाएंगे, इसलिए इतना सारा पानी डाले हैं। अभी थोड़ा और पकेगा, उसके बाद पसाएंगे। तो फ्रेंड देखिए मेरा चावल पक चुका है और इसको अब पसा लेंगे। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है सब निकाल देंगे। आ, क्योंकि किट्टू का भी तबीयत ठीक नहीं है और चावल नुकसान ना करे इसलिए पसा के दे रहे हैं। तो ये देखिए पसा के इसको हम हीटर पे रख दिए थे, हीटर गर्म था तो ये एकदम अच्छे से एकदम भरभरा हो गया है चावल मेरा, एकदम बढ़िया पक गया। ये चावल ना मीट मछली से बहुत टेस्टी लगता है, सही बता रहे हैं। जब हम बनाते हैं मीट मछली, अभी तो नहीं बना रहे हैं, दो महीना हो गया, जब बनाते थे तो ऐसे ही चावल बनाते थे, बहुत टेस्टी लगता है। तो अभी मेरा सब हो गया, अब चल रहे हैं थाली लगाएँगे और हम लोग खाना खाएँगे। भूख तो बहुत तेज़ लगा है क्योंकि साढ़े बारह हो गया है। तो बस अब चलिए चलते हैं खाना खाने। तो फ्रेंड देखिए मेरी थाली लग चुकी है। आज थाली में आ, ये सलाद काट के रखे हैं प्याज और खीरा। तो ये रहा सलाद और ये भिंडी का भुजिया, दाल और ये नींबू का अचार, बिजौर नींबू का अचार है, बहुत ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का ब्लॉग। अगर ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।